जो सब्सक्राइबर्स देख रहे हैं इस इंटरव्यू को, उनको अगर मेरी जानकारी सही नहीं होगी तो ashwin जी से मैं गुजारिश करूंगा कि ठीक कर दें, लेकिन जितना मैं जानता हूं कि जो शास्त्रीय संगीत के अलग-अलग घराने हैं उसमें टप्पा ग्वालियर घराने में बहुत आ, कहा जाता है कि बहुत आ, वहां पर एक आ, गढ़ है।
गढ़ है,
और आ, बनारस गिरजा देवी जी वो भी काफी टप्पा गाती थी, उनकी आ, जो शिष्याएं हैं जो अभी उनकी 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 परंपरा को आगे बढ़ा रही हैं वो भी गाती हैं। लेकिन ये बात ashwin जी ने सही की कि कही कि जो उपशास्त्रीय संगीत है यानी सेमी classical है, उसमें ठुमरी, दादरा, चैती, कजरी ये सब फिर भी ज्यादा सुनने को मिलता है, टप्पा उतना कम ज्यादा सुनने को नहीं मिलता, और वो भी टप्पे पे ashwin काम कर रहे हैं बांसुरी पर। तो निश्चित तौर पर जैसा मैंने शुरू में कहा था कि ऐसे जो प्रयोग हैं उनका तो स्वागत होना चाहिए। ashwin जी, मैं अब चूंकि बहुत कम इंटरव्यू ऐसे दिल से हुए हैं जिसमें कोई मतलब इंटर, इंटरनेट ने भी मेहरबानी की हो कि कोई व्यवधान ना पैदा किया हो, जहां सवाल जवाब बहुत आराम से हो रहे हो, और ये परंपरा से अलग हटके भी इंटरव्यू हुआ है, वरना अमूमन बातचीत होती है कि कब तय किया कि प्रोफेशनल करना है, गुरु कौन कौन से रहे, उन गुरुओं ने क्या क्या सिखाया, उन गुरुओं के बारे में बताइए।
जी।
तो संभवतः इस पर कभी हम फिर एक बार लंबी बातचीत करेंगे, लेकिन कहीं अगर कुछ मुझसे रह गया हो जो आपको लगता है कि आपको बताना चाहिए इस इंटरव्यू में, तो मंच अब आपका है, आप जरूर बताइए।
ऐसा शायद आपसे तो सवाल कोई रह नहीं गया, पर कुछ बातें मैं कहना चाहूँगा।
जरूर।
जहाँ पर भी मुझे ये अवसर प्राप्त होता है तो मैं कुछ बातें जितना भी हो सके, अगर किसी ने मान लिया या कोई उल्टा भी कह सकता है कि तुम होते कौन है मुझे ये बताने वाले, पर फिर भी मैं कहूँगा कि आ, ये मेरे अपने स्टूडेंट्स को मैं काफ़ी बताता हूँ ये चीज़ें। मैं फिलोसॉफिकली ज़्यादा बताता हूँ, मैं म्यूजिकली बहुत कम सिखाता हूँ क्योंकि वो म्यूजिकल हैं ही, पर उनको फिलोसफी और उनके थॉट प्रोसेस, जो लाइफ, जिन जीवनचर्या जो वो जीते हैं, उसी चीज़ की एक्स्ट्रापोलेशन होती है उनके संगीत में। तो मेरे कुछ उसूल हैं या कुछ क्या कहते हैं उसको, तकिया कलाम जिसको कहते हैं, कि मैं जिसको बहुत दिल से पालता हूँ, उनमें से सबसे पहला ये कि ये जो हमारा जीवन है, ये एक ही जीवन हमें पता होने वाला है, और इस जीवन में ये पल जो है ये एक ही बार आने वाला है। इस पल को वापस आप जी नहीं सकते, ऐसा दूसरा पल आप जी सकते हैं, ये वापस नहीं आएगा, या ये दिन वापस नहीं आएगा, ये क्षण वापस नहीं आएगा। तो from that point of view, और ये भी नहीं कि हमें पता नहीं है हमारी एक्सपायरी डेट कब है, सबका आना ये भी निश्चित है। तो जितना हो सके हर पल को वैसे जिए जो आप चाहते हैं जीना।
वो अभी जी लो। ये बहुत अच्छी खूबसूरत बात मैंने एक, एक किताब है rich rich dad poor dad की, उसमें उसने लिखा है कि if you want to become a rich man, अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो अमीरों की तरह जीना शुरू कर दीजिए। अमीरों की तरह जीने के लिए पैसों की जरूरत नहीं है, अमीर बनने के लिए पैसों की जरूरत है। आप आपकी जीवन शैली को अमीरों की तरह बना लीजिए, क्योंकि आपको अमीर बनना है। यदि आपको अमीर बनना है तो, या यदि आपको एक आपके कोई आइडल हैं, आपके आदर्श हैं जिनकी तरह आपको बनना है, आप उनकी तरह रहना शुरू कर दीजिए। उसके लिए वो अलग से एक कोई मुहूर्त नहीं आने वाला है, कोई ऐसा दिन आप चुन नहीं सकते कि इस दिन के बाद मैं वैसे रहूं। नहीं, अगर ये आपके आदर्श हैं, आपके आदर्श को सोच समझ कर चुनिए सबसे पहले तो, वो बहुत जरूरी है। और अगर आपके खुद के आपके बच्चे हैं तो अपने बच्चों में वो संस्कार दीजिए जो आप में है या आप में शायद उसकी कमी है, तो उस चीज़ को पहचान कर वो आपका कर्तव्य है। और हर पल को जीना बहुत ज़रूरी है। ये जब से मैंने शुरू किया है, काश मुझे पहले पता होता, पर जब से मैंने इस चीज़ को समझना शुरू किया, क्योंकि कोई भी चीज़ कुछ समय कुछ समय के बाद मायने नहीं रखती। आज से आप खुद से ये प्रश्न कीजिए, कोई भी हो आप दर्शक, खुद से ये सवाल कीजिए कि आज से पांच साल पहले मेरी जिंदगी में मैं जहां पर भी था, उसका आज मेरी जिंदगी में क्या मोल है, क्या मायने है उस चीज के? नहीं है। मैं यकीन के साथ कह सकता हूं ये चीज। तो फिर आज जो आपके साथ हो रहा है, अच्छा या बुरा जो भी, इस चीज का आज से पांच साल बाद कोई मायने नहीं होने वाला।
रिलेवेंस नहीं रह जाएगा। हम्म।
सो, पांच साल का आंकड़ा मैं इसलिए रखता हूं क्योंकि वो एक टाइम फ्रेम है जहां पे इंसान बहुत बदलता है। अगर वही चीज है तो कल जो खाया मैंने उस चीज का आज कोई मतलब नहीं बनता। आज मैं जो खाने वाला हूं ये इसका कल पे कोई असर नहीं होने वाला। तो अगर मुझे आज कुछ करना है, कुछ अच्छा अगर उसमें भी करना है तो अभी करो। ये जब से मैंने करना शुरू किया वो मेरे लिए इतना ज़्यादा, मेरे स्पिरिचुअल ग्रोथ में इतना मुझे आ, काम आया है वो चीज़। और बेतुकी चीज़ों के लिए समय ही नहीं बचता अभी। I am constantly finding myself saying मेरे पास उसके लिए समय नहीं है, मतलब लेट्स नॉट वेस्ट टाइम. ये करना ज़्यादा ज़रूरी है तो यही करना है, इसका इसका मज़ा आ रहा है, इसका पागलपन है तो यही करना है, जो जो भी हो। उस चीज़ को आपको नाप तोलने की जो उसकी जो उसके संस्कार जो हैं आपके शायद माँ बाप ने दिए होंगे या आपके मित्रों में आपने पाया होगा या आपके आदर्शों में आपने देखा होगा, उस चीज़ को नापने तोलने की आप में काबिलियत ज़रूर है। हमें हम खुद रोकते हैं किसी भी चीज़ से, हम स्वयं खुद को वंचित करते हैं और कोई नहीं करता। आप किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते कि इसकी वजह से ये हो गया या वैसे हो गया इसलिए ये हो गया, कोविड हो गया इसलिए मैंने वो नहीं कर मैं वो नहीं कर पाया या मेरी नौकरी छूट गई। हमें कोई रोकता नहीं है। दो वक्त की रोटी चाहिए बस, सिर्फ उसमें भी एक वक्त की रोटी से इंसान जिंदा जरूर रह सकता है।
<laughs>
बाकी सारा कुछ वांट्स हैं जो हमने पैदा करी हैं, ज़रूरतें हमने पैदा करके रखी हुई हैं कि इतने सारे, जो बॉम्बे के लैंग्वेज में कहते हैं पंगे पाल रखे हैं मैंने, तो पंगे कम पालो और वही करो जो आपके मन में आए। ये कोशिश करके देखिए, दो तीन चीज़ों में आप ज़रा अप्लाई करके देखिएगा, अगर जस्ट फॉर फन आपको एक नई ज़िंदगी दिखाई देगी। ये मुझे कोविड के टाइम से ज़्यादा पता चला है कि जीवन बहुत ज़्यादा अमूल्य है और उसे बेतुकी चीज़ों में मुझे वो बर्बाद नहीं करना है। अगर मुझे करना है कोई चीज़ तो मैं कर जाता हूँ। इसी वजह से मैं फिल्म मेकिंग सीखा, मैंने अभी खुद सीख के कोविड के टाइम पे अपनी वेबसाइट बनाई है विदाउट एनी हेल्प। अब मैं uh, दो तीन बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स पे जुड़ा हुआ हूँ, जिसका खुलासा इस समय नहीं कर सकता, पर इन द कमिंग टाइम्स अगले दो साल के अंदर अंदर तीन चार ऐसे विभिन्न, मतलब एकदम अलग-अलग फील्ड्स के प्रोजेक्ट्स हैं। और किसी दिन मैं फिल्म बनाऊंगा, मैंने स्क्रिप्टिंग करना सीखा, शॉर्ट फिल्म्स की तीन चार स्क्रिप्ट्स लिख के रखी हुई हैं, जिसको भी सुनाया अच्छा लगा उनको, तो I know professional से लेके आम आदमी तक जिसको स्क्रिप्ट समझ में नहीं आती, हर पहलू में हर क्षेत्र से लोगों को अच्छा लगा है वो, तो मैं किसी दिन फिल्म ज़रूर बुलाऊं, बनाऊंगा। मुझे classical और ज़्यादा बजाना है और ऐसी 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 चीज़ें बजानी है जो जैसे मेरे अभी आज काफ़ी सालों से, पर इस समय इस दौरान बहुत ज़्यादा मैं प्रेरित हो रहा हूँ पंडित कुमार गंधर्व जी की गायकी से। तो उनकी चीज़ें मुझे बजानी है, उनकी गायकी, उसमें जो श्रुतियाँ लग रही हैं और वो बेसुरा ना लगे, श्रुतियाँ लग रही हैं अवश्य, पर जैसे दरबारी में उनके निषाद और धैवत का एक अलग ही लगाव है, वो दा ये ना, ये दरबारी है, धैवत लगभग पंचम के पास, उन्होंने लगभग शुद्ध धैवत गाया, ये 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 या ना, ये मैं गाता हूं तो बेसुरा लगेगा, पर आप उनकी गायकी सुनिए, आपको दरबारी एकदम स्वच्छ नजर आएगा। अगर आप उसको और सूक्ष्म रूप से देखेंगे सुनेंगे तो फिर वो धैवत और निषाद चढ़ा ही मिलेगा आपको, पर वो जो अप्रोच है और उस चीज का असर जो है दरबारी का, दरबारी ये भी सही है वो भी सही है। शास्त्र में क्या लिखा है किसी ने एकदम पक्के रूप से कोई नहीं जानता। मैं सॉरी, मैं किसी को ये नहीं कर रहा, पर एकदम ये ही करना चाहिए ऐसा कहीं नहीं लिखा है। लिखा हुआ होगा, पर इसका भी अगर असर आ रहा है तो इन्होंने भी कुछ सही किया होगा उसके अगेंस्ट। वो जो रेबल कहा जाते थे, वो रेबल आर्टिस्ट, तो उनके रेबेलियन में मैं ढूंढ रहा हूं कुछ और उस चीज को मुझे पाना है।
तो मैंने बहुत सारा कुछ कमर्शियल काम अपना बंद कर दिया और मैं इसके पीछे लगा हुआ हूँ। होपफुली आप लोगों के सभी के आशीर्वाद से वो, अ, मुकम्मल होगा और भगवान की दया होगी ऊपर से, तो फिर शायद वो जहाँ तक भी उस काम को ले जा पा जा सके उतना मैं अवश्य करूँगा। ये तो प्रयत्न है।
हम लोग ashwin एक घंटे से ज्यादा समय से बात कर रहे हैं और यकीन मानिए, मतलब जैसा मैं थोड़ी देर पहले आपको बता रहा था कि टीवी जर्नलिस्ट हूँ, 1999 से देश के तमाम चैनलों में नौकरी कर चुका हूँ, कई हजार इंटरव्यू किए होंगे मैंने, लेकिन इंटरव्यू के जो समय होते हैं ना वो पता ना चले तो कहते हैं यही उसकी परिभाषा है कि वो फिर अच्छा इंटरव्यू हुआ है। तो मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि अभी बहुत सारी ऐसी बातचीत है जो कर सकते हैं। मतलब आपने खत्म करते करते ऐसा विषय छेड़ दिया कुमार जी का, जिनकी, जिनके मतलब अगर दीवानों की फेहरिस्त बनाई जाएगी तो उसमें मेरा भी एक नंबर होगा।
जी।
और मुझे तो आपने रिबेल कहा तो सिर्फ एक लाइन में बता दूं कि वो तो कहते थे कि मैं घरानों की कुलीगिरी नहीं करता हूं।
बिल्कुल।
जो ये घराने लेके लोग चलते हैं ना कि मैं तो जी फला घराने और मैं तो जी फला घराने, और वो कहते थे कि राग को एक जगह से मत देखो, राग को 360 डिग्री देखो, हाथी को सिर्फ सूंड से मत देखो, हाथी को चारों तरफ से देखो।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो कभी कभी आ, कभी हम लोग ये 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 हमारा आपका आज प्रॉमिस आपसे ले रहा हूं मैं, क्योंकि समय आपको निकालना है, मेरे पास तो समय रहता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
एक हम लोग बातचीत करेंगे सिर्फ कुमार गंधर्व जी पर, और
इस विषय के लिए तो मेरे पास समय ही समय है।
जब आप कहेंगे, जब आप ये ये तय रहा कि हम लोग कुमार जी पर बात करेंगे और कुमार जी के खाने की आदतों से लेकर उनकी उनकी खाने का तरीका, उनकी पसंद नापसंद, कैसे वो राग, उनकी बातें, उनके उनसे तो मतलब आप ये समझिए कि ये जो शास्त्रीय संगीत सुनने की तमीज आई थोड़ी बहुत अभी तक, वो कुमार जी की दी हुई है।
जब भी चाहो आप हुक्म कीजिए, मैं आ जाऊंगा। <laughs> हाँ, हाँ, हाँ। जी। जी, जी।
क्योंकि हम लोगों ने कई बार होता है ना, जो बात देखिए थोड़ी देर पहले मैं कह रहा था कि आप आसान चीज सुनाकर भी कठिन तक ले जा सकते हैं।
जी, जी।
शुरुआत तो हुई थी उड़ जाएगा हंस अकेला से, और शुरुआत तो हुई थी उनकी निर, निर्भय निर्गुण गाऊंगा से, लेकिन वो बाद में समझ डेवलप हुई कि ये तो कुमार जी के व्यक्तित्व का बहुत छोटा सा हिस्सा है उनकी भजन गायकी। आपको कुमार जी को सुनना है तो जाइए, उनका पूरा जो शास्त्रीय संगीत का खजाना है जरा उसमें डुबकी लगाइए।
बिल्कुल, बिल्कुल। बागेश्वरी दर्शन, श्री, ये तो बहुत कम चीजें हैं, वो, वो बहुत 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 ज्यादा, मतलब बहुत बड़ा खजाना है वो, जितना ढूंढो उतना कम।
चलिए ये तय रहा, ये मतलब आपको समय निकालना है, लेकिन जो सब्सक्राइबर्स इस इंटरव्यू को देख रहे हैं उनसे हम दोनों का ये वायदा है। और ashwin, मुझे पक्का पता है कि ashwin कुमार जी के नाम पे मैं इनको आ, वापस ले आऊंगा, तो जब दोबारा आएंगे तो फिर और बात करेंगे और इनके दर्शन पे भी बात करेंगे, क्योंकि इन्होंने भी बहुत आ, कमाल कमाल की बातें इंटरव्यू के अंत होते होते कही हैं। बहरहाल अभी के लिए ashwin भाई बहुत बहुत धन्यवाद। माफी चाहूंगा आपको भाई कह दिया।
अभी नहीं, नहीं, बिल्कुल है तो। <laughs>
आप, आप, आप कलाकारों को भाई कहने से पहले सोचना चाहिए, क्योंकि आप लोग बहुत गुणी लोग हैं।
अरे नहीं, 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 हम, हम दरिया हैं।
बहुत बहुत सारा
जो ये, ये भी बात है कि ये, अ, माँ कहती थी कि कभी ये मत समझ, उनको ये डर था कि कहीं मेरे अंदर घमंड ना आ जाए, तो माँ ये कहती थी कि, और कितनी सच बात है ये कि वो जो म्यूजिकल थॉट प्रोसेस जब उस समय आ रहा है, किसी आर्टिस्ट का सेम राग दो दिन एक जैसा नहीं आता, आना नहीं चाहिए। अगर सेम आ रहा है तो फिर वो कहीं ना कहीं खोट है उसमें। नहीं आता इसलिए क्योंकि उस समय जिस दिन अच्छा नहीं आया उस समय उसका जो कनेक्शन है, उसकी एक जो ऑनेस्टी है वो शायद कहीं ना कहीं कम है, और जिस दिन अच्छा आ रहा है उस दिन ज़्यादा ऑनेस्ट बनता है। ऑनेस्ट तभी बन सकता है आदमी जब उसमें वो झूठ निकाल दे अपने शरीर से, अपने, अ, इससे सिस्टम से। और from that point of view हम क्रिएशन नहीं कर सकते, ये मैंने क्रिएट किया है नहीं हो सकता। जिसको ये लगता है शायद वो खुद से झूठ बोल रहा है या शायद उसको पता नहीं है वो चीज़। हम जरिया हैं, we are a medium of expression. किसी और डायमेंशन से म्यूजिक, अ, हमसे बात करने की कोशिश कर रही है और उसकी ऊर्जा हम खींच रहे हैं, और कलाकार बल्कि, अ, हम्बली हम उसका जरिया बन जाते हैं, हमें चुना जाता है जरिया बनाने के लिए। इसलिए आप मेरे पर्सनालिटी को नहीं पर मेरे अंदर की शायद उस ऊर्जा के बहाव को आप नमन कर रहे हैं, और उस नमन को मेरा, मेरा भी नमन, बट, uh, हमारा कुछ नहीं है उसमें। एंड मैं जबरदस्ती हम्बल बनने की कोशिश नहीं कर रहा, मैं I am just, just I am who I am, I can't, I have to call a spade a spade, so that is what it is.
<laughs>
So yeah thank you very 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 much, बहुत बहुत धन्यवाद,
बहुत बहुत धन्यवाद ashwin भाई, और बहुत सारी शुभकामनाएं। आप, अ, यूं ही जो आपके तमाम इंस्ट्रूमेंट हैं उसमें दो चार इंस्ट्रूमेंट और जुड़े, कुमार गंधर्व जी आपकी बांसुरी में आए, टप्पा आए, बस यही फिलहाल तो ईश्वर से, माँ गंगा से यही दुआ कर सकते हैं आपके लिए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं।
धन्यवाद जी, थैंक यू.
ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाएं और अपनी राय रखें। इसके अलावा Raaggiri को सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर प्रेस करें, जिससे जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आएंगे आपके पास जानकारी यानी नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। आप वक्त हो तो तुरंत देखें, नहीं तो बाद में भी इस वीडियो को देख सकते हैं। हम आपको बता दें कि Raaggiri भारतीय शास्त्रीय संगीत के बारे में जागरूकता फैलाने का एक मंच है, जो एक रजिस्टर्ड ट्रस्ट है और 2014 से हम छोटे बच्चों के लिए खास तौर पर ये मुहिम चला रहे हैं, जिसका टाइटल है सुनेंगे तभी तो सीखेंगे।